तो जैसा कि आपने पिछले लेक्चर में पढ़ा कि हम लोगों ने Hydrogen Bonding का काफ़ी हद तक डेटा पढ़ लिया था, तो भैया एक बार मैं दोबारा बता देता हूँ आप लोगों ने क्या पढ़ा था, मैंने क्या पढ़ाया था। बहुत ध्यान से आप लोग प्लीज़ देखें। चलिए बेटा, बस बातें नहीं बच्चों, प्रीवियस क्लास में जो पढ़ाया, प्रीवियस क्लास में जो पढ़ाया उस टॉपिक के अंदर हम लोग जो मेनली बात की वो किसकी की बेटा? मेनली जो हम लोगों ने बात की Chemical Bonding के अंदर वो Hydrogen Bonding की की। और Hydrogen Bonding में जो डेटा मैंने सिखाने की कोशिश की वो सिखाने की कोशिश की, मान लीजिए मेरे पास यहाँ कोई एक्स है और ये एच है और ये क्या है बेटा जी, वाई। तो वाई के पास कौन होता है? Lone pair. एक्स क्योंकि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन को क्या काम करेगा? खींचेगा, खींचेगा, खींचेगा। जब खींचेगा तो इसको ऊपर कौन सा चार्ज डेवलप होने लगेगा? Positive charge, positive charge. तो क्या काम करेगा? इसके लोन पेयर को अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा। लगेगा कि मानो एक बॉन्ड बना है जिसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा तो नहीं है, 8 से 42 किलोजूल पर मोल तक इसकी एनर्जी स्ट्रेंथ होती है। लेकिन एक केस आपके टीचर ने पढ़ाया था, that is H F F two negative, इसकी जो एनर्जी है वो लगभग लगभग one sixty one point kilojoule पर मोल होती है। मैं फिर कह रहा हूँ आप लोगों को अभी इसके बारे में नहीं सोचना, राइट। अभी तो फिलहाल केवल और केवल किसके बारे में बात करनी है बेटा जी? Hydrogen Bonding के बारे में बात करनी है। बहुत आराम से, बहुत आसानी से सीखिए, बहुत ध्यान से सुनेंगे भाई सभी बालक। ऐसा कहते हैं कि Hydrogen Bonding के लिए या अच्छी Hydrogen Bonding के लिए आपको चाहिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ एक्स ज़्यादा। जितना ज़्यादा एक्स इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उतना फायदेमंद होगा और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसके? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ वाई। अच्छा, लेकिन याद रहे एक्स और वाई इन दोनों की electronegativity must be less more और इक्वल्स टू 2.5। इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऐसा नहीं है कि तुम यहाँ कार्बन रख दोगे, ऐसा नहीं है कि यहाँ कोई तुम कोई भी एलिमेंट उठा के रख दोगे और ये जो है Hydrogen Bond बना देगा, नहीं, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का 2.5 से भी ज़्यादा इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होनी चाहिए। ये पुराना डेटा है, इसको नोट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए भाई अब बहुत ध्यान से सुनिए, मैं टॉपिक पर आ जाता हूँ सीधा सीधा। एक टर्म आपको दिखाई दे रही है जिसका नाम है पैरा नाइट्रोफिनॉल और ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल। मेरे प्यारे बच्चों, प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने ये बात भी यहाँ से कर ली थी कि यार एक टाइप की बॉन्डिंग होती है जिसका नाम है आपका इंटर, और एक टाइप की बॉन्डिंग होती है जिसका नाम था इंट्रा। इंट्रा का मतलब एक ही मॉलिक्यूल में, यानी कि एक ही यूनिट के molecules की रिक्वायरमेंट होगी। यहाँ पर कम से कम मुझे कितने, कम से कम 2 यूनिट की रिक्वायरमेंट होगी, वो भी कम से कम, इससे ज़्यादा भी डेटा चल सकता है। सर एक बात बताओ सर, इंट्रा में हमेशा चिलेशन होता है कि नहीं होता? चिलेशन बोले तो फॉर्मेशन ऑफ ए रिंग, और रिंग का मतलब होता है बेटा साइक्लिक स्ट्रक्चर।
और इंटर के अंदर यहाँ पर चिलेशन हो भी सकता है और चिलेशन नहीं भी हो सकता। सर आप ना ऐसे बोल देते हो इट मे बी, तो सर ऐसा एग्जाम्पल बता दो जहाँ पर चिलेशन हो सकता हो। तो प्रीवियस क्लास में मैंने एक आपको एग्जाम्पल बता दिया था, नाम था एसिटिक एसिड। आप लोग भूल गए होंगे शायद, लेकिन ये डेटा मैंने आपको पहले भी सिखा दिया गया है कि एसिटिक एसिड के अंदर आप याद करो ये Hydrogen bond यहाँ से और एक Hydrogen bond यहाँ से बनता था। आप देखेंगे कि दोनों अलग-अलग यूनिट हैं, उसके बावजूद भी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक चिलेशन तैयार हो रही है आपके लिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ मेंबर की एक रिंग बन रही है, जिसको मैं चिलेट रिंग कहता हूँ, जिसको मैं इंटर मॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding में बनने वाली चिलेट रिंग के नाम से जान रहा हूँ। इन दोनों में से अगर कोई मुझसे स्टेबिलिटी का ऑर्डर पूछता है प्यारे बच्चों, तो इन दोनों में जो सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा वो कौन होगा? इंटर होगा, इंट्रा नहीं होगा। इंटर होगा, इंट्रा नहीं होगा। क्योंकि रीजन है, क्योंकि विद इन द मॉलिक्यूल है, हमेशा स्टेरिक रिपल्शन मेंटेन रहेगा, हमेशा स्टेरिक रिपल्शन बना रहेगा, हमेशा स्टेरिक रिपल्शन इसके ऊपर बना रहेगा। चलिए बेटा बातें नहीं प्लीज, बच्चों बातें नहीं। तो ये पुरानी पिक्चर थी जो आप लोगों ने कवर कर ली है। कुछ और एग्जाम्पल्स हैं जिनके फोटो आपको पता होने चाहिए। भैया पहला मैंने यहाँ बोला है पैरानाइट्रोफिनॉल। सी प्यारे बच्चों बहुत आराम से इसको देखिएगा, समझ हमेशा स्टेबल रहता है with respect to their molecule only, अपने मॉलिक्यूल से, उसको इंटर से कंपेयर नहीं कर सकते। सी पैरानाइट्रोफिनॉल के एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। देखो ये क्या है, फिनॉल है बेटा जी, ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ओ और ये एच, और यहाँ पर है बेटा जी कौन, पैरा पे कौन है, नाइट्रो ग्रुप है, ये आप लोगों को दिखाई देता होगा। मेरे प्यारे बच्चों इसी का एक और मैं यूनिट बना लेता हूँ जो कि कुछ ऐसे दिखाई देगी आपको। इसको उल्टा लिख दिया भैया मैंने, इसको मैंने उल्टा लिख दिया और इसको यहाँ पर ऐसे लिख दिया। आप जरा याद करो पुरानी पिक्चर, क्या आपको एक्स एच और वाई का रूल याद है? क्या आपको एक्स एच और वाई का रूल याद है? जो रूल ये कहता था, जो रूल ये कहता था कि एच और ओ, ये वाला बॉन्ड तो होता था कोवलेंट, और ये वाला बॉन्ड कौन सा बनाने जा रहे हो आप लोग, Hydrogen bond. तो ये जो बॉन्ड बने हैं ये बेसिकली कैसे बॉन्ड बने हैं बेटा, इंटरमॉलिक्यूलर। कैसे हुए? इंटरमॉलिक्यूलर। और आपसे कोई पूछे क्या ये बॉन्ड स्ट्रांग बनेगा, आप कहोगे बिल्कुल स्ट्रांग बनेगा। एक होता है बेटा जी ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल बोले तो ये ओ है और ये क्या होता है बेटा एच, और यहाँ पर कौन है, N double bond O dative bond O. आप बताइए जब यहाँ से इसको मैं अट्रैक्ट कराऊँगा तो यही Hydrogen bond बनेगा कि नहीं बनेगा? और क्योंकि पाँच मेंबर की रिंग, छः मेंबर की रिंग बनेगी, एक दो तीन चार पाँच छः, तो सर ऑब्वियस है कि कहने को तो अपने ही मॉलिक्यूल से या पुराने वाले नॉर्मल मॉलिक्यूल से ये क्या बनेगा, स्टेबल बनेगा, लेकिन आप इससे कंपेयर करोगे तो बहुत वीक बनेगा, हाँ या ना। तो ये जो बॉन्डिंग बन रही है कैसी बॉन्डिंग है बेटा, इंट्रामोलिकुलर Hydrogen Bonding. कैसी बन रही है, इंट्रामोलिकुलर Hydrogen Bonding. तो अब ना कुल मिला के बात ये है, मेरा सवाल आपसे ये है कि बताओ ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल ज़्यादा स्टेबल है या पैरानाइट्रोफिनॉल ज़्यादा स्टेबल है? तो आप कहोगे सर अगर आपने स्टेबिलिटी के बारे में बात छेड़ दी है ना, तो स्टेबिलिटी के बारे में तो ये बात तय है कि जो पैरानाइट्रोफिनॉल होगा वो ज़्यादा स्टेबल होगा एज कंपेयर टू ऑर्थोनाइट्रो। और जो ज़्यादा स्टेबल है ना बेटा, उसकी स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होगी। अब जैसे मैं किसी को हीट दूं तो सबसे पहले कौन टूटेगा? भाई साहब टूटेंगे। तो इसलिए कहते हैं स्टीम वॉलेटाइल कौन हो जाता है? यही हो जाता है। तो अगर, अगर मैं कहूँ आप लोगों को रूम टेम्परेचर या रूम टेम्परेचर से थोड़ा ज़्यादा कौन वेपर स्टेट में पाया जाएगा, तो आप कहोगे सर ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, जबकि भाई साहब लिक्विड या सॉलिड में बने रहेंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? क्योंकि स्ट्रेंथ का मामला है, Hydrogen Bonding का मामला। सेम केस ऐसा एक एलिमेंट और है, कंपाउंड और है, और है, नाम है सैलिसिल्डिहाइड। क्या नाम है? सैलिसिल्डिहाइड। कैसे बनेगा फोटो? आप कुछ नहीं करना, फिनॉल बनाओ आराम से, और फिनॉल बनाने के साथ साथ यहाँ बना लो सी डबल बॉन्ड ओ और एच। ऑर्थो पोजीशन पे सी एच ओ ग्रुप की प्रेजेंसी क्या है बेटा जी? सैलिसिल्डिहाइड। अब जरा बताइए मुझे, क्या इन दोनों के बीच में Hydrogen Bond नहीं होगा? होगा। और इस Hydrogen Bond का नाम क्या हो जाएगा बच्चा? इस Hydrogen Bond का नाम हो जाएगा इंट्रा, यानी कि इंट्रा मॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding. कैसी बॉन्डिंग हो रही है? Intra molecular Hydrogen Bonding. कोई आपसे पूछ ले कि भैया इंट्रा मॉलिक्यूलर और इंटर में से ज़्यादा स्टेबल कौन है, तो बार बार मैं बोल रहा हूँ intermolecular Hydrogen Bonding is more stable. अब जरा ध्यान से देखना भाई सभी बालक, ऑनलाइन स्टूडेंट आफिया, चैतन्य, पीयूष और अचिंत, बहुत ध्यान से इसको देखो, समझने की कोशिश करो। मैंने बोला आप लोगों को एक कंपाउंड है मेरे पास, नाम है यूरिया। क्या नाम है बेटा? यूरिया। अच्छा, यूरिया का फोटो देखा है आप लोगों ने? सर यूरिया होता है सर कैसे? N H two C O N H two. इसका मॉलिक्यूलर मास कोई बालक बताएगा मुझे? सर आप कैलकुलेट करने ना, सर को याद है 60 ग्राम, राइट। तो molecular mass of urea is 60 gram और यूरिया का formula that is N H two C O N H two होता है। अब बहुत ध्यान से बोर्ड की तरफ देखने की कोशिश करो प्यारे बच्चों। मेरे प्यारे बच्चों, कहानी कुछ ऐसी है कि हाँ ये नाइट्रोजन है, ये एच है, ये एच है, सी है, डबल बॉन्ड ओ है, एन है, एच है, एच है, सी सी। आप क्या सोच रहे हो? आप तो ये सोच रहे हो सर कितना बढ़िया मौका है सर, ये एन है, ये एच है, ये ओ है, ये देखो सर। अरे किसी को फील हुआ कि ये तुम्हारा वाला पुराना वाला एक्स है, ये एच है, बॉन्ड कोवलेंट है और यहाँ ऑक्सीजन विद लोन पेयर खड़े हुए हैं, तो बॉन्ड का डोनेशन होगा और क्या बना देगा इसको, ये Hydrogen Bond बना देगा। सेम केस हो सकता है आप ऐसे भी बना रहे हो, दिमाग में बना सकते हो, पर यार दिक्कत क्या आएगी पता है? दिक्कत क्या आएगी? दिक्कत आएगी सारी की सारी किसकी? सारी की सारी दिक्कत आएगी रिंग। बेटा कितने मेंबर इन्वॉल्व हो रहे हैं इस रिंग में? सर 1 2 3 4।
सर फोर मेंबर, सर जो बाहर वाले मेंबर हैं उनको काउंट नहीं करते, क्यों काउंट करोगे? जिससे बॉन्ड बनाए केवल उसी को काउंट करो। तो देयर आर फोर मेंबर। और ये बात मैंने आपको पहले भी बताई है कि जो फोर मेंबर हैं या थ्री मेंबर हैं इनकी रिंग अनस्टेबल होती है। फाइव और सिक्स की स्टेबल, सेवन की फिर से अनस्टेबल, फिर एट ऑनवर्ड स्टेबल, राइट। तो मुद्दे की बात ये रही कि चार मेंबर रिंग है सर, इसलिए ये रिंग स्टेबल नहीं है, और स्टेबल नहीं है तो कोई आपसे पूछ जाएगा कि यूरिया के अंदर इंटर होगी या इंट्रा होगी, तो बोलना सर इंट्रा तो कदापि नहीं होगी। और भैया इंटर क्या है? इंटर तो किसी में भी हो सकती है, इसका मतलब इंटर ही होगी। मैंने आपसे बोला कि यूरिया ने Hydrogen Bond बना रखा है, बताओ how many unit urea we needed, कम से कम दो। सैलिसिलिक एसिड ने Hydrogen Bond बना रखा है, how many unit we need, sir कम से कम एक, हो सकता है दो हो, ज्यादा हो तो अलग बात है, लेकिन कम से कम जो मिनिमम, जो मिनिमम आपकी नीड है, जो मिनिमम आपकी नीड है वो आपको समझ में आ जानी चाहिए, वो नीड आपको समझ में आ जानी चाहिए। बोलो क्या मेरी क्लास के सभी बच्चों को बेसिक फंडामेंटल बातें क्लियर है? अभी नोट नहीं करेगा भाई, कोई आपसे पूछेगा कि पैरानाइट्रोफिनॉल इंटर बनाएगा इंट्रा बनाएगा, बोलोगे सर इंटर बनाएगा। ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल क्या बनाने वाला है? इंट्रा। ऐसे ही सैलिसिल्डिहाइड क्या बनाने वाला है बेटा जी आपका? ऐसे ही यहाँ पर फ्लोरो, फ्लोरोफिनॉल, फिनॉल भी हो सकता है, ऑर्थोफ्लोरोफिनॉल, ऑर्थो फ्लोरो फ्लो, फ्लो क्या बोलते हैं उसको, फिनॉल भी हो सकता है, कोई बहुत बड़ी बात इसमें है नहीं, राइट। एक इसको एक बार नोट कर लो क्लोरल, फिर मैं आपको समझाता हूँ, नोट करना एक बार। चलिए जी इधर आएंगे भाई सभी बालक। बेटा ऐसे तो तमाम मेंबर रिंग बन जाएगी, देख लो ये पूरा रिंग ही है। हाँ इधर आओ भाई, मेन बात पढ़ाने जा रहा हूँ भैया, ध्यान से सुनेंगे सभी। होप ये बातें आप लोगों ने नोट कर ली होंगी, ऐसा मानकर चल रहा हूँ, स्पीड में नोट करते हो आप लोग, बहुत ध्यान से आप लोग प्लीज़ देखें भाई। बाकी फाइल आपके पास आ जाएगी तो कोई घबराने वाली बात तो देखो है नहीं। आ जाओ, इस बात को समझेंगे भाई सभी बालक। आ जाओ इधर आओ भाई। एक टर्म होती है, नाम है इसका क्लोरल, भैया इसको सीख लो, जरूरी है, बहुत जरूरी है, कृपया करके सीख लो इसको। नाम क्या है इसका? क्लोरल, क्लोरल हाइड्रेटेड। हाइड्रेटेड बोले तो एक्वस, बाकी पूरा अगर ज्ञान जानना चाहते हो तो एक के साथ दो वाटर मॉलिक्यूल होते हैं, ट्वाइस ऑफ एच टू ओ, ठीक है ना। चलो इधर आओ जरा ध्यान से, क्या होता है ये, ये जो, अ, डीडीटी बनती है ना, उसमें भी आप क्लोरल को यूज करते हो, right. C C L C L C L C double bond O और एच।
ये होता है बेटा, ठीक है ना। C double bond O H को बोलते हैं एल्डिहाइड। क्या बोलते हैं इसको बच्चा? एल्डिहाइड। बहुत ध्यान से सुनना, बड़ा ही बेसिक सा टॉपिक है। क्या बोलते हैं इसको? एल्डिहाइड। देखो यार ये ना मिथ है लोगों को, जिनको थोड़ा सा कमी रहती है ना इस टॉपिक में, वो जल्दबाजी में चीज़ें बता देता है। कभी कभी हम भी बता देते हैं जब समय नहीं होता, थोड़ा सा जल्दी पढ़ा देते हैं, ठीक है। लेकिन अब मैं इसको सिखा रहा हूँ, बहुत ध्यान से सीखो। देखिए कार्बन है, ठीक, इधर देख, ये कार्बन है, यहाँ लगाया जाता है और यहाँ लगाया जाता है क्या बेटा? ओ, या उल्टा कर देते हैं, ऐसे बना लेते हैं। ये कार्बन और यहाँ लगाया जाता है ओ और यहाँ लगाया जाता है ओ। सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों भाई? सी डबल बॉन्ड ओ है ना, ऐसे ही रहने दे इसको। इधर देख, सी डबल बॉन्ड ओ है ना, इसको ऐसे ही रहने दे। सी ओ लिख दिया और ये क्या लिख दिया बच्चा? ओ लिख दिया, राइट। दो चीज लिख दी मैंने। अब ध्यान से सुन, ये एच, ठीक है। अब तुझे किसकी रिक्वायरमेंट है आइडियली? भाई ये ऑक्सीजन कहाँ से आया? ये ऑक्सीजन आया पानी से। भाई मैंने एक पानी का मोल लिया और पानी के मोल की रिएक्शन इससे करा दी, तो देख क्या हुआ, एक ऑक्सीजन बढ़ गया और दो हाइड्रोजन और ऐड हो गए। इसका मतलब ये देख कौन ऐड हो रहा है बेसिकली, ये लिख दिया मैंने ऐसे, लिख सकता हूं नहीं लिख सकता बताओ? तो इस पूरे डेटा को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? Carbon C L C L C L और कार्बन, ये सिंगल बॉन्ड ऐसे था, यहां पर ये एच है, यहां पर ये ओ है और यहां पर ये एच है। मैंने इसकी जगह किसको लिखा है बेटा? इसको लिखा है। और यहाँ क्या लिखा है बेटा? ओ, और यहाँ क्या लिखा है? एच। आप याद करो, तुम्हारे टीचर ने बात बताई है कि जरूरी नहीं है कि फ्लोरीन, क्लोरीन, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ही Hydrogen Bond बना सकते हैं, क्लोरीन भी बना सकता है। तो क्या ये सही समय है बेटा क्लोरीन के साथ बॉन्ड बनाने का? बताओ, क्या आप लोग समझ पा रहे हो? ये एक्स है, ये एच है और ये कौन है बेटा जी? वाई है। क्या आप समझ पा रहे हो कि ये एक्स है, ये एच है और वाई है? आप लोगों ने क्या ऑब्जर्व किया? अगर मैं इस रिंग के बारे में बात करूं तो ऑब्वियस है, रिंग, एक रिंग तो यही है जो तुम्हें बड़ी दिखाई दे रही है। एक अगर मैं कहूं तो यहाँ दो रिंग भी बन सकती है। कैसे? एक दो तीन चार पाँच और नीचे वाले भी पाँच, तो ये भी पांच मेंबर रिंग हो जाएगी और ये भी क्या हो जाएगी बेटा? पांच मेंबर रिंग हो जाएगी। अब देखो समझदारी दिखाना, सुनो सर ये सी एच ओ लिखा कैसे? मैं कह रहा हूं तू पानी बाहर निकाल ले, ऑटोमेटिकली सी एच ओ दिखाई देगा। देख यहां से ओ एच, यहां से ओ एच और ऊपर से एच, देख ले सी एच ओ। नहीं ये बात समझ में? आप पानी का मोल बाहर निकालो, ऑटोमेटिकली क्या दिखाई देगा? सी एच ओ।
बोला कि एक के साथ दो क्यों होते हैं इसके स्ट्रक्चर में तो एक ही
बिल्कुल सही है। क्या ये बात समझ में आई अभी आपको? पक्का? तो देखो जो यहाँ पर लिखा जाता है जैसे ट्वाइस ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, ये तो मैं चाहता हूं ना कि कितने वाटर मॉलिक्यूल मुझे चाहिए अभी। भाई हो सकता है कितने रिएक्ट कर रहे हैं। फ्यूज का मतलब क्या होता है कि उस मॉलिक्यूल के साथ अटैच्ड है। अब अटैच्ड के दो प्रकार होते हैं, एक होती है प्राइमरी वैलेंसी, एक होती है सेकेंडरी वैलेंसी। आगे चल के पढ़ोगे तो ये क्या काम करता है, प्राइमरी वैलेंसी से एक वाटर मॉलिक्यूल के साथ अटैक करा लेता है और सी डबल बॉन्ड एच को किस में कन्वर्ट कर लेता है, सी ओ एच ओ एच में कन्वर्ट कर लेता है। आगे मेरी बात समझ में? तो याद रहे ये बात, याद रहे कि जो इसका स्ट्रक्चर है, this is not inter, it is intra.
Intramolecular hydrogen bonding present in chloral hydrated compound, यानी कि chloral, chloral dot twice of H two O के अंदर कौन सी Hydrogen Bond होती है बेटा जी? कौन सी Hydrogen Bond होती है sir? It consist intra not inter. इसको बच्चे क्या काम करते हैं, इंटर समझ के नालायकी कर देते कि भैया यहाँ से कैसे Hydrogen Bond जुड़ेगा, एक दो तीन चार मेंबर रिंग हो जाएगी। नहीं, ये पाँच मेंबर रिंग है और पाँच पाँच वाली दो मेंबर रिंग है, ऐसा समझ के चलो, राइट। इसको आराम से आप लोग बनाएँगे। मीनवाइल आप इसको एक बार लिख लीजिए ताकि ये डेटा समझ में आए। तो भैया मैं एक बॉन्ड ऐसे बना रहा हूँ, एक बॉन्ड ऐसे बना रहा हूँ, ये जान के कि तुम्हें समझ में आ रहा होगा, ठीक है भाई। तो ये जो बॉन्ड बनी है ऑब्वियस है, ये बॉन्ड कैसा बॉन्ड है भाई? इंट्रा नॉट इंटर। सुंदर बात है, डायरेक्ट सवाल आता है, डायरेक्ट सवाल आता है कि इनमें से कौन इंट्रा मॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding बनाता है, और वहाँ सभी उल्टे सीधे एग्जाम्पल होंगे, कोई एक एग्जाम्पल होगा जिसको हम लोगों ने क्या बोला है, क्लोरल। अमितोष मेरी बात को बहुत ध्यान से सुन बेटा। मैंने बोला कि जो सी, सी एच ओ होता है ना, सी एच ओ, इसको लिखने का एक तरीका और बताया मैंने, बस वाटर के मॉलिक्यूल को ऐड करा के एक बात और लिखवाई है, बस ये लिखवाया है। अगर ऐसे लिखवाया है तो ऑब्वियस है कि यहाँ सी एल और एच के बीच में Hydrogen Bond बन जाएगा और सी एल और एच के बीच में हाइड्रोजन, Hydrogen Bond बन जाएगा, दोनों में क्या जनरेट हो जाएगा, Hydrogen Bond. ठीक है, इज इट क्लियर? बोलो Amitosh, is it clear? Chaitanya, Charvi, Piyush, do message to me. Saumil, Vedant, Vidhi,
sir आपने उसमें टू एच टू लिया कि स्ट्रक्चर में तो सर
वही चीज तो समझा रहा हूँ मेरे लाल। <laughs> प्राइमरी वैलेंसी सेकेंडरी वैलेंसी का कॉन्सेप्ट है, primary valency and secondary valency का कॉन्सेप्ट है। अभी के लिए समझो, मुझे जितने पानी की रिक्वायरमेंट होगी मैं उतने ले लूँगा उससे। भाई दो वाटर मॉलिक्यूल थे, जो मेन स्ट्रक्चर के साथ अटैच्ड हुआ वो कितना हुआ, एक
सर फास्फोरस और कार्बन जो उनका बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगा।
बढ़ जाएगा, जब ऊपर से स्ट्रेन बढ़ेगा तो बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगा। चलिए जी, बहुत ध्यान से आप लोग प्लीज देखें, कॉन्सेप्ट को समझें, ध्यान से आप लोग प्लीज देखें, आराम से चीज़ों को देखते रहें, बाकी हम पे छोड़ दें भाई, ऑटोमेटिकली चीज़ें आप लोगों के फेवर में आ जानी है। चलो भाई अगला पॉइंट पढ़ेंगे, ये दो तीन स्ट्रक्चर्स हैं, इनको निपटाते हैं, इसके बाद आगे मूव करेंगे। सी सी बहुत ध्यान से देखें भाई सभी बालक। अब एक फोटो और बना लिया है sir, C H C L three और आपका एसीटोन, इसका नाम है बेटा क्लोरोफॉर्म। क्या नाम है इसका? क्लोरोफॉर्म।
और एक टर्म है जिसका नाम क्या है बेटा जी? Acetone, chloroform and acetone. Sir क्या ये भी Hydrogen Bond बना देता है? बिल्कुल बना देता है। कैसे, चला चेक करेंगे बेटा। ये कार्बन है, इसके साथ ये हाइड्रोजन है, ये इसका भाई ये Cl है, और ये इसका दोस्त Cl, ये इसका दोस्त Cl, राइट। और यहाँ पर क्या है C, और इसको लिख दिया डबल बॉन्ड O ऐसे, ये लिख दिया सी एस थ्री, ये लिख दिया सी एस थ्री। देखो आप कह रहे होंगे सर इनऑर्गेनिक chemistry पढ़ा रहे हैं, ऑर्गेनिक घुसाते चले जा रहे हैं इसमें, यही है ब्यूटी, ठीक है ना। अदरवाइज Hydrogen Bond में कुछ था थोड़ी, Hydrogen Bond तो बहुत एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, अगर केवल Chemical Bonding के हिसाब से देखोगे तो कुछ नहीं है उसके अंदर, लेकिन जैसे ही उसमें ऑर्गेनिक इंट्रोड्यूस करोगे तो चीज़ें बदलेंगी, और लास्ट में जाते जाते आपको फील भी हो जाएगा कि अब तुम्हारे लिए चीज़ें बदल चुकी हैं। बहुत ध्यान से देखेंगे भाई सभी बच्चे। मैं आपसे क्या कह रहा हूँ सर, माना ये एक्स है और ये एच है और ये क्या है बेटा जी वाई, तो सर Hydrogen Bond बना दो, लेकिन तुम पुरानी कंडीशंस को भूल गए क्या कि एक्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 से ज़्यादा होनी चाहिए, 2.5 से ज़्यादा होनी चाहिए, जबकि कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है 2.5 ही होती है, यानी कि कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। तो अब क्या काम करता है, इसका जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ाने का काम करता है वो कौन करता है बेटा, क्लोरीन। क्लोरीन ना बेटा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, क्योंकि इसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है कार्बन से ज़्यादा, तो खींचेगा, ये भी खींचेगा और ये भी खींचेगा, तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, और पॉजिटिव चार्ज बढ़ते ही ये फिर इसके इलेक्ट्रॉन खींच देगा। भाई पर्पस तो वही था ना, पर्पस सॉल्व होना चाहिए। इस समय की जरूरत थी कि H प्लस पर, H पर और ज़्यादा प्लस आए, तो और ज़्यादा प्लस आने का मतलब क्या हो जाएगा, ये क्लोरीन ने ऐसा कर दिखाया, तो यहाँ प्लस आ जाएगा, Hydrogen Bonding बन जाएगी। इस बात से क्या सीखते हो, देखो ऐसे सीखो। मान लो ये आपका कोई एक दुश्मन है, बहुत भारी भरकम, और ये कोई एक आदमी है, बताओ अगर इनमें दोनों में लड़ाई हो जाए तो कौन जीतेगा, यही जीतेगा, ठीक है ना। अब क्या काम करेगा, लेकिन इसकी दोस्ती है आरिफ से, इसकी दोस्ती है जो है कुशाग्र से, इसकी दोस्ती है अपने वैभव से, तो भाई अब क्या काम करेगा बताओ, कौन कुटेगा अब इस समय। इसने एक फ़ोन किया और इनको बुला लिया। तो मुद्दा ये नहीं है कि तुम क्या हो, मुद्दा ये कि दोस्त कैसे हैं। आई बात समझ में नहीं आ रही। तो अगर कार्बन की खुद की औकात नहीं है लेकिन दोस्त बहुत अच्छे बना रखे हैं, तो दोस्तों के चक्कर में इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ गई, और बढ़ गई तो भैया खिंच गए, खिंच गए तो प्लस, प्लस तो लोन पेयर को खींच के Hydrogen Bond बढ़िया। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? समीक्ष क्लियर हो गया डेटा। तो ये बेसिक फंडामेंटल बातें थी जो आपको क्लियर होनी जरूरी नहीं है कि यहाँ C H C L three हो, यहाँ पर आपका कोई और जैसे सी एच एफ थ्री भी हो सकता है, C H B R three भी हो सकता है, ठीक है ना, मतलब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एंड्स जुड़े हो। जैसे इसका नाम है एसिटिलीन, आपको पता ही होगा कि कौन सा कार्बन सेंटर होता है इसके अंदर, C H triple bond C और एक एच। समझ पा रहे होंगे आप लोग मैं क्या कह रहा हूँ भाई। ये कौन सा कार्बन सेंटर है, एस पी, याद करो पुरानी बातें। और sp है तो इसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो कितनी हो जाती है? 3.26 या 25। तो सर बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो क्या काम करेगा? इसके ऑक्सीजन को खींच के क्या बना देगा बेटा? Hydrogen bond बना देगा। बस इसी Hydrogen bond को सीखने का नाम क्या है? Intermolecular hydrogen bonding. Sir दो ही, दो ही चीज़ें बेटा, या तो पढ़ाया जाए या छोड़ा जाए। हम, हमने हमेशा चूज़ किया है पढ़ाने को। तो ये हो सकता है अभी के लिए थोड़ा कष्ट में हो कि यार ये क्या घूम रहा है, लेकिन जब सवाल आएगा, सीट लगाओगे तो ऑटोमेटिकली चीज़ें सेट हो जाएंगी, ठीक है। तो ये बेसिक और फंडामेंटल बातें आप लोगों ने सीख ली है। यहाँ तक मुझे नहीं लगता किसी बच्चे को कोई डाउट है। इधर आओ, इधर आओ। हाइब्रिडाइजेशन एसपी होती है ट्रिपल बॉन्ड की। ट्रिपल बॉन्ड की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है बेटा? एसपी। अभिमान एसपी होती है। क्या होती है? एसपी हाइब्रिडाइजेशन होती है। पहले वाला इंटर है इंट्रा, बेटा ऑब्वियस है इंटर है, दो दो मॉलिक्यूल डिफरेंट यूज हो रहे हैं, इंटर। अरे धीरे धीरे लोगों को पता लग रहा है यार, सीधी सी बात है। देखो धीरे धीरे लोगों को पता लग रहा है कि मास्टर पढ़ाने लगे हैं। चलो चलो इधर आ जाओ भाई, बहुत ध्यान से देखो भाई, सभी बच्चे इधर देखें। अच्छा एप्लीकेशन ऑफ Hydrogen bond देखिए, एप्लीकेशन ऑफ Hydrogen bond देखेंगे, बहुत ध्यान से आप इधर सुने भाई, सुन लो। एप्लीकेशन ऑफ Hydrogen bond में सबसे पहला आता है भैया बॉइलिंग पॉइंट। क्या आता है? बॉइलिंग पॉइंट। बच्चा इधर सुन, बॉइलिंग पॉइंट सी। अच्छा बॉइलिंग पॉइंट की जब भी मैं बात करता हूं, मुझे बताओ इंटर और इंट्रा में से ज्यादा स्टेबल कौन है? इंटर ज्यादा स्टेबल है, तो बताओ बॉइलिंग पॉइंट इसका ज्यादा होगा और इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या मिलेगा बेटा? कम। मेल्टिंग पॉइंट पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, यही रिलेशन मिलेगा, यस और नो। सर सॉल्युबिलिटी किस बात पर डिपेंड करती है आप बताओ? सॉल्युबिलिटी किस बात पर डिपेंड करती है? सर सॉल्युबिलिटी भी किसकी ज्यादा होगी सर? इंटर की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी, क्योंकि जो ज्यादा अच्छा Hydrogen bond बनाएगा उसकी सॉल्युबिलिटी इन वाटर देख रहे हो आप, तो उसकी Hydrogen Bonding ज्यादा, तो सॉल्युबिलिटी इन वाटर भी या पोलर सॉल्वेंट क्या होगा बेटा? ज्यादा ही होगी, जबकि यहाँ क्या होगी? कम होगी। आ जाओ वेपर प्रेशर की बात करूं, मुझे बताओ वेपर प्रेशर किसका ज्यादा होगा? किसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा सर? जिसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होगी वो जल्दी से ऊपर उड़ जाएगा, ऊपर हो जाएगा तो बेटा जी प्रेशर लगाएगा, वॉलेटाइल भी उस वो ज्यादा होगा, तो इसका मतलब इंट्रा ज्यादा होगा और ये क्या होगा? कम। केवल वेपर प्रेशर या वॉलेटिलिटी को छोड़ दो तो बाकी सभी में इंटर जीत जाता है, इंट्रा हार जाता है। Inter is prior over intra except vapour pressure और वॉलेटिलिटी। वॉलेटिलिटी, वॉलेटिलिटी को छोड़ दें, किसको छोड़ दें बेटा? वॉलेटिलिटी। इसके अलावा सभी फैक्टर्स में कौन जीत रहा है इस समय बेटा? इंटर जो है वो प्रायोर है। जल्दी से नोट करो स्पीड में, नोट इट डाउन।
तो जो हाइब्रिडाइजेशन वाला पॉइंट है वो कुछ ऐसा है प्यारे बच्चा, जो डबल बॉन्ड होता है ना, डबल बॉन्ड, इसकी हाइब्रिडाइजेशन होती है, इस कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन होती है sp2। जो ट्रिपल बॉन्ड होता है इसकी हाइब्रिडाइजेशन होती है क्या, sp। और बच्चा जो sp का मतलब है इसमें परसेंटेज ऑफ एस करेक्टर कितना है, 50%, और इसमें परसेंटेज ऑफ एस करेक्टर कितना मिलेगा, 33.3%। जिसका sp करेक्टर ज़्यादा होता है उसकी स्टेबिलिटी भी क्या रहती है बेटा जी, ज़्यादा होती है, या मैं कहूँ वो ज़्यादा electronegative atom होता है, राइट, ज़्यादा electronegative atom. <clears throat> चलिए भाई आगे इधर देखेंगे सभी। चल बेटा इधर सुन ले अब, बस बस अब ध्यान से सुन ले, एक कॉन्सेप्ट सुन ले भाई। इसका नाम है बेटा आइस। क्या नाम है इसका? आइस। आइस को सुनाने से पहले मैं एक बात आपको बता देता हूं। तुम्हारा नाम है बेटा वाटर, मतलब वही आइस वाला स्ट्रक्चर वाला वाटर। आप वाटर का फोटो ऐसे बना लेते हो, आप लोग जानते हो कि सर ये वाला बॉन्ड कोवलेंट है और ये बॉन्ड भी क्या है, कोवलेंट है। सर Hydrogen bond यहाँ से भी बन सकता है और Hydrogen bond यहाँ से भी बन सकता है। पहली स्टेटमेंट, एक पानी का मॉलिक्यूल कितने Hydrogen bond बनाने में समर्थ है? आंसर चार। कितने Hydrogen bond बन सकते हैं बेटा जी? चार Hydrogen bond बन सकते हैं। पहली स्टेटमेंट समझ में आई। एक वाटर के मॉलिक्यूल से, एक वाटर मॉलिक्यूल से कितने Hydrogen bond बन सकते हैं? आंसर है चार। रीजन कि इस ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर हैं तो एक एक लोन पेयर डोनेट करके वाई बन जाए, और ये हाइड्रोजन है तो उस केस में क्या बन जाए, एक्स बन जाए। क्या दिक्कत है? आ, नीचे चल रहा होगा ना कोई दूसरा एटम, नीचे कोई दूसरा एटम चल रहा होगा। अब मान लो जो ये वाई है तो आप लोग फील कर पा रहे हो वाई की जो बॉन्ड लेंथ है वो एक्स से हमेशा क्या मिलेगी बेटा, ज्यादा मिलेगी। और उसका रीजन क्या है? उसका रीजन है क्योंकि वाई क्या है, Hydrogen bond है। जबकि जो एक्स है इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या मिलेगी, ज्यादा मिलेगी किससे, वाई से। तो इसका नाम है बॉन्ड स्ट्रेंथ। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? चलिए मैं आपको थोड़ा फोटो और दर्शन कराता हूं आइस के। अच्छा आइस सबने देखी है, या आइस का मतलब बर्फ की सिल्ली से है, सभी ने देखा होगा। कभी आप ना बर्फ की सिल्ली को तोड़ने वाले की टेक्निक देखना, बड़ी बर्फ, बर्फ की जो सिल्ली होती है ना उसको बीच से, सेंटर से पिन करता है बस, एक बार पूरा बर्फ टूट जाता है, क्योंकि बीच में होता है होलो, यानी कि उसके बीच में क्या होता है, केज लाइक स्ट्रक्चर होता है, होलो होता है। तो बहुत ध्यान से इसको सुनना, बड़ा ही मजेदार सा टॉपिक है। सी मैं क्या कह रहा हूं, इसका फोटो बनेगा ऐसे, एच बनाया, ओ बनाया, एच बनाया, ऐसी एच बनाया, ओ बनाया, एच बनाया, एच बनाया, ओ बनाया, एच बनाया, ऐसी एच बनाया, ओ बनाया, एच बनाया, ऐसी H O H H O H आपने बना दिया। सिंपल वाटर का मॉलिक्यूल जो होता है। सी क्या इस हाइड्रोजन से इस ऑक्सीजन को जोड़ के मैं इसको Hydrogen bond बना दूं? आप कहोगे बिल्कुल बना दो सर। देखो एक्स एच वाई, ये देखो एक्स एच वाई, ये देखो एक्स एच वाई, कोई दिक्कत है यहां तक? कोई दिक्कत नहीं। यहां जाओ, ये क्या है वाई, ये क्या है एच, ये क्या है एक्स। देखो एक्स एच वाई, ये देखो एक्स एच वाई, अरे बना कि नहीं बना? यहाँ से चला दोगे तो यहाँ से भी चल जाएगा। तो आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हो, एक वाटर का मॉलिक्यूल, एक Hydrogen Bond, दो Hydrogen Bond, तीन Hydrogen Bond, चार Hydrogen Bond. बोलो समझ में आया कि नहीं आया? सेम केस यहाँ हो सकता है। तो आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हो? आप ये ऑब्जर्व कर रहे हो सर कि यहाँ पर ना बीच में केज बनता चले जा रहे हैं, एक ब्रिक बनती हुई चली जा रही है। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि सर अंदर से इसमें मास वास कुछ नहीं है, लेकिन इसके अंदर क्या है बेटा जी, वॉल्यूम है, वॉल्यूम बढ़ रहा है सर बेकार में, हाँ या ना? यहाँ पर क्या बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, लेकिन मास क्या है, मास तो उतना ही है। मास क्या है इतना उमंग, उतना ही मास होगा इसका, कितना है उतना ही इसका मास प्रेजेंट होगा। चलिए बहुत ध्यान से सुनना बेटा, बहुत ध्यान से, मजेदार तरीके से सुनो। सी बेटा मैं कहूँ या एच की जगह टी लगा ले या डी लगा ले, तो सर अगर आपने एच या टी लगाया ना सर, तो ये और अच्छी तरीके से खींचेगा इसको, तो ये Hydrogen Bond इधर की तरफ शिफ्ट होना शुरू कर देगा, यानी कि बॉन्ड लेंथ घटेगी, Hydrogen Bond स्ट्रांग होगा। सही बात गलत बात? और बॉन्ड लेंथ घटेगी तो केज तुम्हारा छोटा होना शुरू हो जाएगा, यानी कि वॉल्यूम घटेगा, डेंसिटी बढ़ेगी। खत्म। एक बार दोबारा सुन लो, मैंने बोला इस एच की जगह डी लगा ले, भाई डी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है बेटा, और कम, तो और कम तो और ज्यादा ऑक्सीजन खींचेगा, और जितना ज्यादा पॉजिटिव होगा उतना ज्यादा ये फिर इसको खींचेगा। तो इसका मतलब ये वाला केज का जो साइज है वो कम होगा कि नहीं होगा? तो इसका मतलब जो वॉल्यूम तुमने वी बना हुआ बैठा था, अब वी माइनस होगा, कुछ क्या होगा, वी माइनस होगा। बोलो गेम समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? मैं जानता हूं थोड़ी तकलीफ हो रही है, लेकिन ये तकलीफ सहो, जरूरी है। ये गेम समझ में आ रहा है भाई यहाँ तक? सर कोई दिक्कत नहीं, बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है सर, अच्छे से पढ़ा रहे हो आप, thank you. अब आगे देखो भाई, इधर आओ भाई सभी बच्चे, इधर देखेंगे सभी बालक, सी सी इधर सुन भाई, इधर आ जा। तो सर बेसिक फंडामेंटल बातें तो क्लियर है कि एक वाटर का मॉलिक्यूल चार Hydrogen Bond बनाता है, केज लाइक स्ट्रक्चर बनाता है। तो आप लोगों ने एक स्टेटमेंट सुनी होगी, ऐसा तथाकथित कहा जाता है कि वाटर की डेंसिटी जीरो डिग्री सेल्सियस पे यहाँ अगर है, कम है, तो भैया इसको ऐसे करके चला देते हैं, और यहाँ अगर मैं तापमान रख दूँ टी डिग्री सेल्सियस, इधर कॉर्नर में मैंने टी डिग्री सेल्सियस लिखा है, शायद ऑनलाइन वाले बच्चों को नज़र नहीं आएगा, तो इसको यहाँ लिख देते हैं टी डिग्री सेल्सियस, राइट। और यहाँ मैं लिख देता हूँ भैया डेंसिटी की कहानी। तो क्या ऑब्जर्व हुआ कि जब मैं चार डिग्री सेल्सियस पे होता हूँ, कितने डिग्री सेल्सियस पे, चार, यहाँ डेंसिटी लिखना चाहिए था मुझे, उल्टा लिखा है, यहाँ क्या लिखना चाहिए था बेटा जी, यहाँ लिखना चाहिए डेंसिटी और यहाँ लिखना चाहिए क्या, टेम्परेचर। समझ रहे हो भावनाओं को या नहीं समझ रहे भाई? मैं कह रहा हूँ यहाँ तो हो गया भैया तापमान डिग्री सेल्सियस में, यहाँ हो गई डेंसिटी। तो जैसे ही मैं चार डिग्री सेल्सियस पे पहुंचता हूँ उस केस में पानी की डेंसिटी मैक्सिमम होती है, ये समझाना चाह रहा हूँ। ऐसा किताबी ज्ञान कहता है कि at four degree Celsius water has maximum in their density. Water की डेंसिटी मैक्सिमम होती है। वाटर की डेंसिटी क्या होती है, मैक्सिमम। आपको पता है टाइटेनिक क्यों डूबा, क्यों डूबा सर? उसमें होल हो गया, होल के बाद पानी आ गया। प्रोसेस क्या थी फाइनली? केमिस्ट्री थी क्या? कि भैया उसका वेट बढ़ गया, और वेट बढ़ गया तो क्या हुआ? वेट बढ़ गया तो पहले पानी के ऊपर जो फ्लोट करने का पैरामीटर बना रखा था, जो जहाज की डेंसिटी थी, उसी को बढ़ा दिया तुमने। पानी से जहाज की डेंसिटी बढ़ेगी तो जहाज तो नीचे जाएगा ही। क्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? और आपको पता है टाइटेनिक ऐसे नहीं डूबा कि एक घंटे में सारा अंदर, ऐसे नहीं डूबा, पूरा प्रॉपर समय लगा था। और टाइटेनिक डूबते वक्त भी लोगों को पता था कि डूब रहा है, सभी लोगों को बचा डालेंगे, पता है सभी लोगों को। ऐसा कहते हैं, अब मुझे पता नहीं इस बात में कितनी सच्चाई है, कि टाइटेनिक में जितने भी लोग थे, जो सबसे ज़्यादा वीवीआईपी लोग थे ना, पहले उनको बोट से अलग किया गया, और एक बोट में एक आदमी ऐसे वाला या दो आदमी चाहते थे तो सभी लोगों को इतने समय में जो है रेस्क्यू किया जा सकता था, लेकिन वही है अमीरी गरीबी के उसमें मारे गए। <laughs> चलो कुल मिला के बात यह है कि ये केज लाइक स्ट्रक्चर बनता है। क्या बनता है बेटा? कि इससे क्या सीखते हो, क्या सीखते हो? <laughs> नहीं नहीं, मैंने कुछ नहीं बोला भाई, मैंने कुछ नहीं बोला। इधर देखो, इधर देखो भाई सभी बालक, सुनो सुनो ध्यान से सुनो भाई, इधर देखो। तो यहाँ पर मैं कुछ बातें आप ले, आप लोगों के दिमाग के मैं इंट्रोड्यूस करना चाह रहा हूँ, ध्यान से सुनो, सुनो रे, बताओ। ये वाटर है और डेंसिटी ऑफ वाटर है, और density of water in liquid state ज़्यादा होती है कि नहीं होती density of water in solid state, यानी कि किसके बारे में बात कर रहा हूँ? आइस। अरे शब्द तो समझ में आ रहे होंगे मैंने क्या लिखा है अभी। Density of water in liquid state is more than density of water in solid state. यही रीजन है कि आइस जो है फ्लोट कर जाती है पानी के ऊपर, राइट। चलो जी मान लेते हैं आप लोग जो कह रहे हैं वो सही होगा। अच्छा चलो सर ये बात तो बेसिक है सर, ये बात आपने बता दी, हमने मान ली। अगर मैं आपसे कहूँ, चलो आइस वाली बात करें, अगर मैं आपसे पूछूं, नॉर्मली पूछूं कि ये वाटर है, ठीक है, और लिक्विड स्टेट का वाटर है, राइट, और यहाँ पर मैंने डी टू ओ लगा लिया, अब बताओ ये भी लिक्विड मान लेते हैं, अब बताओ किसकी डेंसिटी ज़्यादा है? तो आंसर आएगा सर देखो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास अपॉन वॉल्यूम। क्या फॉर्मूला होता है भाई? तुम ये बात जानते हो कि वाटर के केस में, वाटर के केस में आप लोगों को वॉल्यूम क्या मिलेगा? ज्यादा। केज का स्ट्रक्चर क्या होगा? बड़ा। तो वॉल्यूम बढ़ा तो डेंसिटी क्या मिलनी चाहिए? कम। और इस केस में क्या होगा? केज खिंचेगा, खिंचेगा तो वॉल्यूम कम होगा और मास भी बढ़ रहा है, किसकी वजह से? डी की वजह से। यही रीजन है कि भाई साहब की जो डेंसिटी रहेगी वो ज्यादा रहेगी। तो मैं नहीं आया समझ में अभी? अरे पल्ले पड़ा कि नहीं पड़ा? मैं क्या कह रहा हूं? मैं कह रहा हूं डेंसिटी पानी की, डेंसिटी डी टू ओ में से, दोनों अगर लिक्विड स्टेट में है तो किसकी डेंसिटी ज्यादा होगी भैया? और ना केवल लिक्विड स्टेट में, अगर मान लो ये पानी है लिक्विड में, और ये बर्फ भी होगा ना तब भी नहीं तैरेगा ये, नहीं ये बात समझ में, त-, तब भी नहीं तैरेगा, तब भी डेंसिटी क्या मिलेगी इसकी, ज़्यादा ही मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर मास जो है, मास, मास डोमिनेटिंग फैक्टर हो जाएगा। मास बड़ा है डी का, डी का क्या है, मास बड़ा है। आप ये मत ढूंढो कि सर डी का मास कितना बड़ा हो जाएगा, थोड़ा सा तो बड़ा होगा। भाई ये करोड़ों मॉलिक्यूल एक साथ जुड़े होते हैं, आई बात समझ में, एक दो मॉलिक्यूल की बात नहीं है, करोड़ों मॉलिक्यूल जुड़े होते हैं। इसलिए यहाँ डेंसिटी किसकी क्या हो जाएगी बेटा जी, ज़्यादा हो जाएगी इसकी, इसकी डेंसिटी क्या मिलेगी आप लोगों को, ज़्यादा मिलेगी। बोलो मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? क्या ये बेसिक पैरामीटर आप लोगों को समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? अब मैं आप लोगों को एक बात और बता देता हूं, बहुत ध्यान से सुनना भाई सभी बालक। सी या नोट डालकर लिख लीजिए, आपको सिखाया जाता है कि केवल और केवल ऐसा आइस कर रहा है केज लाइक स्ट्रक्चर, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। एक गैलियम एलिमेंट है वो भी ऐसा करता है। और कौन कर सकता है बेटा? एक आपका होता है बिस्मिथ और एक होता है बीए, है ना। ये जो तीन एलिमेंट है, और तो कोई नहीं, ये तीन एलिमेंट ऐसे हैं जो केज लाइक स्ट्रक्चर शो कर सकते हैं, या मैं कहूं जिनका वॉल्यूम एक्सेप्शनली बढ़ जाता है, और वॉल्यूम बढ़ने से क्या बढ़ जाती है, क्या घट जाती है बेटा, डेंसिटी घट जाती है। डेंसिटी क्या हो जाती है, घट जाती है। याद रखना इन सॉलिड स्टेट, ये भी याद रखना, कहीं किताब में देख लो लिक्विड स्टेट में या कोई और स्टेट में, कौन सी स्टेट में है बेटा जी, सॉलिड स्टेट में। तो अगर आप लोगों से कोई पूछे तो ये आंसर आपको देना पड़ेगा, अगर कोई आप लोगों से पूछे तो ये आंसर आपको देना ही पड़ेगा। बहुत बेसिक है और बहुत आसानी से ये टर्मिनोलॉजी आपको क्लियर हो जानी चाहिए। इन सॉलिड स्टेट ये प्रोग्राम चल रहा है। दोबारा सुन लो भाई सभी बालक, मैंने आज आपको आइस का स्ट्रक्चर समझा है। किसका स्ट्रक्चर समझा है? आइस। आइस यानी कि एक वाटर मॉलिक्यूल मैक्सिमम चार Hydrogen Bond बना सकता है और चार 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 करके पूरा एक होलो स्फीयर टाइप का बना देता है या होलो स्ट्रक्चर बना देता है, जिसकी वजह से वॉल्यूम तो बढ़ जाता है लेकिन मास उतना ही रहता है, इसलिए डेंसिटी घट जाती है। तो यही रीजन है कि जब सॉलिडिफाई होता है यानी कि क्रिस्टल बनते हैं यानी कि सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो डेंसिटी क्या हो जाती है, घट जाती है as compare to density of water. क्या मेरी बात समझ में आ गई? यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और याद रहे density, density is the function of temperature. Density किस पर और डिपेंड करती है? टेम्परेचर। टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ये वैल्यू वेरी कर सकती है, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ये वैल्यू वेरी कर सकती है। बोलो बेसिक फंडामेंटल बातें क्लियर है? स्पीड में नोट करिए, मैं एक सवाल दे रहा हूं आप लोगों को, स्पीड में नोट करिए बेटा जी, मैं एक सवाल दे रहा हूं। आफिया समझ में आ रहा है कुछ बेटा? बता Afiya, is this concept is clear to you? Do message to me. चलो बहुत बढ़िया। अमितोज।
चलो भाई डन। क्या दिक्कत है, कुछ गलत लिखा हुआ है क्या?
ठीक है, तो सॉलिड का लिक्विड से ज़्यादा
सॉलिड की,
वो एच टू वाले केस में
हाँ, क्योंकि एच टू वाले केस में जो डी है उसका मास एक्सेप्शनली बढ़ रहा होता है।
एच टू एच टू अगर आइस सॉलिड फॉर्म और एच टू एच टू लिक्विड।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि वो केज लाइक स्ट्रक्चर बना रहा होता है। चलिए भाई आ जाते हैं भाई, सिखाते हैं इसके। भाई ये रिलेशन समझ में आ गया? इसको रट्टा तो नहीं मार रहा कोई बैठ के? बताओ, कहीं रट्टा मार रहे हो दिमाग में कि लिक्विड सॉलिड ऐसा कुछ कर रहे हो? नहीं करना भाई, ठीक है। आराम से सवाल निकलेगा जब सवाल आएगा। देखो सवाल आ चुका है। सवाल कह रहा है which of the following order of the density is not correct. इनमें से कौन सा डेंसिटी का ऑर्डर सही नहीं है? आप बताओ, क्या पानी लिक्विड की डेंसिटी सॉलिड से ज्यादा होती है? भैया सही, सही है। डी टू ओ सॉलिड है और पानी सॉलिड है, तो मैंने बता रखा है सर, पानी अगर सॉलिड है सॉलिड है तो sir mass is the dominating factor, ये भी सही है। Gallium liquid, gallium solid, exception था कि सर जो सॉलिड होगा टेक्निकली ज्यादा होना चाहिए था, लेकिन भाई बना लेता है केज, और केज जब बना लेगा तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा, डेंसिटी घट जाएगी, सही है। बी आई सॉलिड और बी आई लिक्विड, ये भी आप लोगों को अभी भी बताया कि सर जो लिक्विड होता है, जो लिक्विड होता है और सॉलिड होता है, तो बी आई के केस में भी केज बनता है, और केज बनता है तो ऑब्वियस डेंसिटी क्या होगी, कम होगी, मतलब ये भी सही है। यहाँ आ जाओ, डी टू ओ सॉलिड और पानी लिक्विड, सर यही रॉन्ग स्टेटमेंट है, क्योंकि सर डी टू ओ और पानी में कंपेयर करोगे तो डी टू ओ हर तरीके से ज्यादा ही स्टेबल होगा। क्लियर बेटा मृदुल बता। तो ये बेसिक और फंडामेंटल बातें आपको क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, यहाँ तक कोई दुख दर्द ना हो जाना हो, नहीं होना चाहिए, बहुत आसानी से बातें क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। केवल इस वाले पार्ट को नोट करो, अभी उसको नोट नहीं करना, केवल इस वाले पार्ट को नोट कर लो जल्दी से, नोट इट डाउन। चलिए बातें नहीं, काम की बात शुरू करते हैं, मेन काम की बात करते हैं। सुनो भाई, बहुत ध्यान से देखेंगे भाई सभी, इधर आएँगे सभी बच्चे, बहुत ध्यान से इसको देखने और सीखने की कोशिश करें। बड़ा ही बेसिक बेसिक सवाल कराएँगे। अब देखो खत्म सवाल आ गए। सवाल क्या है? सवाल कहता है कि भाई तुम्हारे पास अगर मिथनॉल हो, दारू हो, एसिटिक एसिड हो और एच सी ओ एच हो etcetera, they have high solubility in water. देखो भाई सुनो, अगर क्वेश्चन बॉइलिंग पॉइंट का आ जाए, सीबीएसई में बता रहा हूँ, या सॉल्युबिलिटी का आ जाए, उसका एक ही आंसर होता है Hydrogen Bonding, क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, स्ट्रेंथ ज़्यादा हो गई, और हाइड्रो स्ट्रेंथ किससे ज़्यादा होती है बेटा जी? Hydrogen Bonding से। तो आप क्या सीखे, इन सभी क्वेश्चन का आंसर क्या लिखने वाले हो? ड्यू टू, क्योंकि ये सब अलग-अलग है, कोई इंट्रा नहीं कर रहा, तो कौन सी बॉन्डिंग होगी बेटा?
Intermolecular hydrogen bonding. Clear भाई? ना ना ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Arrange into the order of their boiling point. Boiling point के ऑर्डर में अरेंज करें। यहाँ मैंने लिखा हुआ है बेटा एसिटिक एसिड, यानी कि C S three C O H, यहाँ लिखा हुआ है दारू, और यहाँ लिखा हुआ है कौन बेटा जी, आपका एल्डिहाइड। एक बात बताओ, इवन ईथर भी लिख सकता हूँ, ईथर जो है ना समहाउ लास्ट में ही आएगा, थोड़ी कम होती है उसकी Hydrogen Bonding से। इधर आ, तो क्या होगा बेटा, आप जानते हो इसके अंदर कौन सी Hydrogen Bonding थी, याद करो सर, एसिटिक एसिड में आपने Hydrogen Bonding कुछ ऐसी लिखवाई थी। अरे याद आ रहा है या नहीं आ रहा? अरे भाई बोल दो यार। तो इस Hydrogen Bonding को मैं क्या बोलता हूं, इस Hydrogen Bonding को मैं बोलता हूं इंटरमॉलिक्यूलर Hydrogen Bonding. और यहां पर पता है Hydrogen Bond तो है ही है, इसके अलावा इसके साथ साथ देखो बॉइलिंग पॉइंट का रिलेशन है, ये भी आप समझो पहले। सुनो भाई, सुनो भाई सभी बच्चे इधर सुनेंगे सभी। जो बॉइलिंग पॉइंट होता है ना बेटा, बॉइलिंग पॉइंट ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है strength of bond, strength of bond. बात भी सही है ना, जितना ज्यादा स्ट्रेंथ होगा उतनी ज्यादा एनर्जी लगेगी, उतना ज्यादा टेम्परेचर लगेगा बॉन्ड को तोड़ने में, मतलब boiling point. And obvious it is directly proportional to surface area बोल दो या मॉलिक्यूलर मास बोल दो। देखो मॉलिक्यूलर मास तो पहले नॉर्मल फैक्टर है, राइट, मॉलिक्यूलर मास तो देखना ही देखना है, लेकिन अगर कहीं किसी के पास Hydrogen Bonding प्रेजेंट होगी तो ऑब्वियस है उसके पास एक एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी आएगी, जिसकी वजह से उसका बॉन्ड मजबूत हो जाएगा, जिसकी वजह से उसको तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आई या नहीं आई? तो boiling point is directly proportional to strength of bond, it is directly proportional to molecular mass, it is directly proportional to surface area, it is directly proportional to hydrogen bond. ऐसा समझ के चलो। सी अब यहां आ जाओ, यहां आ जाओ भाई। इस केस में मैंने अभी थोड़ी देर पहले बनाया कि सर ये Hydrogen Bond बनाता है दो, और दो के साथ साथ क्या कर लेता है, चिलेट कर लेता है सर, चिलेटिंग कर लेता है। एक ही कंपाउंड, दो कंपाउंड मिलते हैं आपस में, दो Hydrogen Bond बनाते हैं, साथ के साथ क्या कर लेते हैं, चिलेट। तो सर इसकी स्टेबिलिटी मैक्सिमम होने वाली है, यही रीजन है इसका बॉइलिंग पॉइंट मैक्सिमम होने वाला है। उसके बाद कहीं जाके दारू और उसके बाद कहीं जाके एल्डिहाइड आता है। Reason become same sir, hydrogen bond बनेगा बनेगा, क्या यहाँ भी Hydrogen Bond बनेगा? बनेगा। यहाँ भी Hydrogen Bond बनेगा? बनेगा। लेकिन यहाँ पर एक एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी नजर आ रही है जिसका नाम क्या होगा, चिलेट। क्या बनना है यहाँ पर, चिलेट बनना है, यानी कि रिंग की फॉर्मेशन हो रही है। ऐसी ईथर के बारे में बात करूं तो ईथर की इनमें कम होती है, ईथर की क्या होती है, कम। ये भी मैं आपको बताता हूं, सुनो ध्यान से, सुनो रे। मैंने बोला यहां पर है मेरे पास C S three, C S two, O H, और यहाँ पर है मेरे पास C S three O C S three. जो ईथर होता है ना बेटा, ये अल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं इसके ऊपर। तो ऑब्वियस है सर, यहाँ तो हाइड्रोजन भी बॉन्ड बना रहा है, ऑक्सीजन भी बॉन्ड बना रहा है, तो यहाँ जो Hydrogen Bond है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एज कंपेयर टू ईथर। यही रीजन है कि Hydrogen Bond पूछ ले, बॉइलिंग पॉइंट पूछ ले, मेल्टिंग पॉइंट पूछ ले, स्ट्रेंथ पूछ ले, इन सभी में अल्कोहल क्या मिलेगा, ईथर से ज़्यादा मिलेगा। ईथर क्या होता है बेटा, ऑक्सीजन के अराउंड दो एल्काइल ग्रुप की प्रेजेंस, और दोनों का molecular formula must be same. See the molecular formula is same, C two H six, C two H six O, C two H six O, C two H six O. If the molecular formula is same but functional group are different, they are considered to be functional isomer. और जो फंक्शनल आइसोमर होते हैं उनमें उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा, जिसके पास स्ट्रेंथ ज़्यादा, स्ट्रेंथ किसके पास ज़्यादा होगी, जहां पर Hydrogen Bond प्रेजेंट होगा। बोलो शब्द समझ में आ रहे हैं बेटा? देखो घबराने का नहीं है, सीखने का है ये सारा कॉन्सेप्ट, राइट। एक सवाल आ रहा है, देखो ये आइसक्रीम है, मान लो ये एक आइसक्रीम है, कौन सी खा रहे हो आजकल, मैंगो बार, चलो जो भी है, मान लो ये मैंगो बार है, आइसक्रीम ही समझेंगे इसको, मान लो मैंने पहले ही बोला आइसक्रीम ही समझेंगे, आइसक्रीम है ये, ठीक है। आ, और ये है वो स्टिक जिसको तुम फेंक देते हो, यस और नो। यानी कि सवाल क्या था, सवाल ये है कि why we use wooden stick not plastic stick for the ice cream bar और कुल्फी। क्यों भैया आप एक बात बताओ, आप क्यों पेड़ों को मार कर जो है आइसक्रीम खाना चाह रहे हो, क्यों ना प्लास्टिक की लगा लो, क्यों नहीं लगा सकते? नहीं लगा सकते। रीजन क्योंकि सर एक बात है सर, देखो ये जो कंटेंट बनाया होगा ऑब्वियस है एक्वस सॉल्यूशन है, पानी के साथ ही बनेगा जो भी बनेगा, मैंगो बार या कुछ भी होगा, तो यहाँ से वाटर का एक्वस मीडिया है सर, जो भी कंटेंट है वाटर इसके अंदर प्रेजेंट है, वाटर है। अच्छा ये जो तुमने लकड़ी लगाई है इसके अंदर प्रेजेंट है सेल्यूलोज, और सेलुलोज के अंदर होती है ओ एच फॉर्मेशन, और ओ एच और इसका एच आपस में कर लेते हैं कुछ कुछ, और जहां जहां कुछ कुछ होगा वहां वहां क्या बनेगा बेटा जी, Hydrogen Bond. तो कंपाउंड के अंदर स्टेबिलिटी मेंटेन रहती है। पता लगे प्लास्टिक की चम्मच जैसे तुमने बाहर निकाली, चम्मच बाहर, मैंगो बार बाहर, नहीं तो वो तो नहीं चाहोगे ना, उसका पर्टिकुलर टाइम जोन होता है, उसके बाद ही ब्रेक होगा। ये बात समझ में आ रही नहीं आ रही? और ये भी नहीं कह सकते कि रूम टेम्परेचर पे ये स्टेबल है, रूम टेम्परेचर पर भी क्या रहेगी, अनस्टेबल ही रहेगी, बॉन्ड ब्रेक हो ही जाएगा एट द लास्ट। तो मतलब वही है, एक टाइम ड्यूरेशन को बढ़ाने के लिए, ताकि आप देर तक इसको जो है यूज़ कर पाए, आप सेलुलोज की जो है स्टिक लगाते हैं ताकि Hydrogen Bond आइसक्रीम का और सेलुलोज में रखे हुए ओ एच का आपस में बना रहे, तो मैक्सिमम टाइम तक वो इसको होल्ड करके रखे। क्या मेरी बात समझ में आ गई? अरे सवाल आ सकता है जी, नहीं नहीं JEEE में तो नहीं आएगा, नीट में भी नहीं आएगा, लेकिन जो है ना आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बात समझ में आ गई होगी, और आने का कुछ भरोसा नहीं है भैया, आ भी सकता है। क्या ये बात समझ में आई या नहीं आई? क्या ये बेसिक टर्मिनोलॉजी क्लियर हो गई? तो ये बातें मेरी क्लास के सभी बच्चों को क्लियर है, लाइट की स्पीड से नोट कर लो।
जल्दी से नोट करो इसको, नोट कीजिए। मैंने लास्ट क्लास में बोला था कि जिस बच्चे के टेस्ट में 50% से कम नंबर आएंगे उनका फ़ोन रख लिया जाएगा। याद है या भूल गए? तो जिनको याद है कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका फ़ोन जा रहा है। और लिस्ट जो है मैम अभी बना रही हैं कि 50% से नीचे जिन जिन के नंबर थे कृपया करके फ़ोन यहाँ रखते हुए चले जाएं, ठीक है, फ़ोन यहाँ रखते हुए चले जाएं।
जिन्होंने पेपर नहीं दिया था
और जिन्होंने पेपर नहीं दिया उनके भी मुझे लेने थे, कोई बात नहीं। और ऑनलाइन वाले बच्चे भाई ये नहीं चलेगा। अचल कह रहा है सर मैं बच गया। <laughs> ऑनलाइन वाले बच्चे बहुत खुश हैं, बोले सर वाह वाह आज तो आ, बेटा ये जो जिससे तुम देख रहे हो ना इसी को धर लूंगा मैं अब। हाँ नहीं मैं भी रख लूंगा परमानेंटली। अरे फोन हमें दे के जाएंगे, एक दूसरे से बात मत करो। फोन गया तेरा, रुकेगा नहीं आज। फोन कृपया करके हमें, लिस्ट आ गई मैम, लाओ। कौन कौन बालक है?
सर ये एब्सेंट वाले भी तो बच्चे हैं ना जिनका रखना है।
हाँ पूरे बच्चों के नाम लिखे हुए हैं अलग से।
हाँ, जो एब्सेंट थे वो तो लिखे हुए हैं और लिस्ट में वो है।
नेहल, नेहल शर्मा फोन दे के जाएंगी। संस्कृति सिंह, हाँ, जभी तो जो एबसेंटीज है पहले उनका भी धरना ना। घनीमा, हिरेन आया, आया है बिल्कुल। अवनी और अदवे, क्या है अदवे है ना, अदवे। चलो और, और बनाओ उनकी 50% से कम वालों के बनाओ लिस्ट। आप बनाओ पेपर पे लिस्ट, इनका फ़ोन धरना है मुझे।
अनाउंस कर दे रही हूँ ना।
नहीं आप बनाओ ना पेपर पे, मैं इनका, इनके चिट के साथ इनका फ़ोन रखूंगा। इनको फ़ोन से बहुत लगाव है। फंस गए ना आज, आज आ गया बेटा फ़ोन तुम्हारा। मैं पूरा कंप्लीट स्ट्रक्चर होता है। हाँ ये बायोमोलिक्यूल कॉन्सेप्ट। अरे बस बैग में छुपाने की कोशिश ना करो, ठीक है ना, बैग भी चेक होगा प्रॉपर। चलो इधर आओ, मुझे पता है कौन बच्चा फ़ोन यूज़ करता है कौन यूज़ नहीं करता, हमें पागल बनाने की कोशिश ना करो। नोट हो गया क्या ये? फ़ोन रख के चले जाएं। और जिनको फ़ोन लेना है अपने पेरेंट को, मैं बैठूंगा आज यहाँ आराम से 11 बजे तक, शाम रात को 11 बजे से पहले जिनको, जिनके पेरेंट्स मान जाते हैं कि नहीं ये बच्चे को फ़ोन दे दो, उस बच्चे को दे दूंगा। और वापस ले जाना हो तो पेरेंट को साथ ले आओ, फ़ोन ले जाओ, राइट। उनसे कंसेंट लेटर लिखवा लूँगा कि जब आपकी इच्छा है, ठीक है। <laughs> चलो थोड़ा खौफ पैदा हो रहा है अंदर से, थोड़ा डर लग रहा है। मजाक मजाक में नॉन मेडिकल ले ली थी।
हैं, बहुत मजाक में साइंस लेके बैठे हुए थे। चलिए इधर आ जाओ, let's move to the next. अब जो बेचारे नए नए बच्चे हैं वो सोच रहे क्यों ही आगे भाई। <laughs> हाँ भाई समझ में आ रहा है? चलो आगे मूव करते हैं। बच्चा देख इधर आ जाओ, बच्चों इधर देखेंगे सभी, कुछ सवाल दे रहा हूं, क्या कर पाओगे आप लोग? सवाल है compare boiling point and volatility of X and Y या ए एंड बी। बताओ बेटा यहां कौन सा बॉन्ड बन रहा है, इसका नाम क्या है, यहां कौन सा बॉन्ड बनेगा दूसरे मॉलिक्यूल के साथ? दोनों में से, दोनों में से ज्यादा मजबूत बॉन्ड कौन होगा बताइए? बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा? और वॉलेटिलिटी बता दो, वेपर प्रेशर या वॉलेटिलिटी? सर वॉलेटिलिटी पूछ ले कोई, वेपर पूछ, वेपर प्रेशर पूछ ले। A has more vapour pressure than B. अरे शब्द समझ में आ गए क्या? क्या ये बेसिक बातें मेरी क्लास के सभी बच्चों को क्लियर हैं? कोई दिक्कत, कोई दुख दर्द हो तो बोलो भाई, नहीं होना चाहिए। बहुत आसानी से ये बेसिक और फंडामेंटल बातें क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट सवाल है, water is a liquid while H two S is a gas. पानी लिक्विड है, बाकी नीचे के जितने भी है ना H two H, H two S C, T, E, P, O, ये सब क्या है बेटा? गैस स्टेट है। रीजन सर लिक्विड ही इसलिए है क्योंकि it can form intermolecular hydrogen bonding, intermolecular hydrogen bonding which is absent in the case of H two S, जो कि नहीं मिलती किसके अंदर? एच टू एस के अंदर। नेक्स्ट आर ओ एच यानी कि अल्कोहल है, that is soluble in water. Why sir? Again due to hydrogen bonding. सिखाया कि नहीं सिखाया भाई? एक पोलर है दूसरा पोलर से मिल जाएगा। लेकिन यहां पर एक बात मैं बता दूं आपको कि मान लो यहां पर एक कार्बन था या दो कार्बन है, दारू है, ठीक है, और इसके अलावा यहां पर भर दो अब क्या C H three, C H two, C H two, O H. आप देखोगे सर नो डाउट ये भी सॉल्युबल है, ये भी सॉल्युबल है पानी में, लेकिन दोनों में से ज्यादा सॉल्युबल कौन है? दोनों में से सॉल्युबिलिटी पानी के अंदर किसकी ज्यादा है? तो याद रखना जैसे जैसे एल्काइल ग्रुप बढ़ते हैं ना वैसे वैसे सॉल्युबिलिटी कम होती है, अर्थात this one is more stable. उसका रीजन है, देखो वाटर में वही मिलेगा जो हाइड्रोफिलिक होगा, हाइड्रो लवर होगा, जिसको पानी पसंद होगा, यानी कि जो पानी के साथ अट्रैक्शन करेगा। और जो एल्काइल ग्रुप होता है दैट इज हाइड्रोफोबिक, पानी को रिपेल करने वाला होता है। Alkyl group always repel water molecule, या मैं कहूं वो लेस पोलर या मैं बोलूं नॉन पोलर में काउंट होता है। यही रीजन है कि जैसे जैसे एल्काइल ग्रुप बढ़ाओगे वैसे वैसे सॉल्युबिलिटी कम होगी विद रिस्पेक्ट टू वाटर। बोलो हाँ या ना?
शब्द समझ में आ गया? बढ़िया सवाल है भैया। जैसे जैसे अल्काइल ग्रुप बढ़ेंगे वैसे वैसे Hydrogen Bonding क्या होगी बेटा? कम होगी। Hydrogen Bonding कम होगी, प्लस मैं ये भी कह सकता हूँ सॉल्युबिलिटी भी क्या होगी? कम होगी। नेक्स्ट सॉल्युबिलिटी, अच्छा दे ही दिया मैंने नीचे सवाल, ओ माय गॉड, ये दोबारा लिख दिया। समझ में आया कि नहीं आया भाई? बोल दो। क्या बेसिक और फंडामेंटल बातें समझ में आ गई? तो यहाँ मैं कुछ बातें लिख दूं ना, फिर क्या लिख सकता हूं इसकी जगह? मैं लिख दूंगा as alkyl group increases, alkyl group increases, solubility decreases. Solubility in water या सॉल्युबिलिटी इन एक्वस सॉल्यूशन क्या होगा बेटा? घटेगी। एल्काइल ग्रुप के बढ़ने से सॉल्युबिलिटी घट जाती है। बोलो डेटा क्लियर है क्या? यहां तक मेरी क्लास के प्रत्येक बच्चे को बेसिक फंडामेंटल बातें समझ में आ गई? कोई दुख कोई दर्द हो तो बताओ, नहीं होना चाहिए, बहुत आसानी से ये डेटा क्लियर होना चाहिए। नोटेड? बस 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 बस। अर्पिता तेरे कम मार्क्स है क्या? आ जाओ, बस सवाल आ गया। बॉइलिंग पॉइंट डी टू ओ का, बॉइलिंग पॉइंट डी टू ओ का एच टू ओ से ज्यादा क्यों होता है? तो समझ में आ गया होगा आंसर। अरे सर क्या खत्म सवाल है सर। भाई साहब की Hydrogen Bonding ज्यादा होती है, और Hydrogen Bonding ज्यादा क्यों होती है? क्योंकि भाई साहब का इलेक्ट्रोनेगेटिव नेचर कम होता है, तो इसलिए जो X है अगर वो D के साथ जुड़ेगा तो बॉन्ड झमाझम बनेगा, यानी कि ज्यादा खींचेगा। अरे खींच पाएगा कि नहीं खींच पाएगा? अपने ऊपर नेगेटिव और इसको ऊपर क्या बना देगा? बहुत पॉजिटिव। यही रीजन है कि ये वाला जो Hydrogen Bond है वो क्या बन जाएगा? मजबूत बन जाएगा। तुम लोग सीख पा रहे हो या वैसी हाँ में हाँ मिला रहे हो भाई? सीख पा रहे हो भाई? यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है किसी प्रकार की। अब सुनो सुनो सुन लो भाई, बहुत बढ़िया, अंतिम बातें चल रही है, बिल्कुल चरण सीमा पर है इसके। सुनो सुनो, एक बात आपसे कहनी थी। एक ग्रुप है नाम है पंद्रहवा ग्रुप, एक ग्रुप है नाम है सोलहवा ग्रुप, एक ग्रुप है नाम है सत्रहवा ग्रुप। इनके हाइड्राइड का बॉइलिंग पॉइंट जानना चाहूंगा और होमवर्क दूंगा मेल्टिंग पॉइंट का, राइट। रीजन मैं बता दूंगा कि सर बॉइलिंग पॉइंट डिपेंड करता है दो बड़े फैक्टरों पे। सबसे पहला फैक्टर Hydrogen Bonding, ये ना लग रहा हो तो मॉलिक्यूलर मास। सही है बेटा, ये दो इसके बड़े फैक्टर है, आप लोगों ने सीख ही लिया था, आप लोगों ने बात जो है सीख ली थी।
फिफ्टीन, सिक्सटीन और सेवनटीन ग्रुप सुनो। अच्छा, जो पंद्रहवें ग्रुप का एलिमेंट है बच्चा, जो फिफ्टींथ ग्रुप के एलिमेंट है, कौन कौन से ग्रुप के एलिमेंट है फिफ्टीन ग्रुप के, पता चल कौन कौन से एलिमेंट होते हैं? नया पुराना आज सब बिकेगा। <laughs> बच्चे कह रहे हैं सर आज फोन भी नया पुराना आज सब बिकेगा। आज सुन लो, online वाले बच्चे इतने मजे नहीं ले रहे होंगे बेचारे घर पे बैठ के, है ना। शाबाश, बैठे रहो तुम लोग। H two S, H two S E, H two T E, और दुआ बना रहे होंगे कि सही है आज ऑफलाइन ना गए। एच टू टी ई, बेटा याद मुझे सब रहेगा, ये भूल जाओ आप लोग कि बच पाओगे। सौमिल, तेरी रैंक क्या है सौमिल की बता दे, पेपर नहीं दिया, गया बेचारा, फोन से हाथ धो बैठा। देखो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और iodine, H two O, sulphur, selenium. देखो फोन की तलब कितनी जबरदस्त है, कुछ के चेहरे सूख गए बिल्कुल, यार ये क्या नया है यार, है ना। और बीच नीचे से मैसेज कर रहे हैं प्रॉपर कि भाई अब जो है पंद्रह दिन के लिए अब बातें नहीं हो पाएँगी। H two H F, H C L, H B R, H I. सुन लो, देखो top to bottom, top to bottom molecular mass बढ़ता है, मास बढ़ता है तो आइडियली, आइडियली बॉइलिंग पॉइंट क्या होना चाहिए, बढ़ना ही चाहिए। तो मैंने भी सोचा कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होना चाहिए बेटा, बढ़ना ही चाहिए। लेकिन प्यारे बच्चों इधर देखेंगे भाई सभी, क्या ऑब्जर्व होता है कि यार ये जो है ना इट कैन फॉर्म बढ़िया वाला Hydrogen Bond, हाँ या ना। तो जब बढ़िया वाला Hydrogen Bond बना सकता है तो एक्सेप्शनली इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो क्या हो जाएगा बेटा जी, बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा। सेम केस विद वाटर, इसका भी क्या हो जाएगा, बहुत ही बढ़ जाएगा। लेकिन ये जो अमोनिया होता है ना उस लेवल का Hydrogen Bond नहीं बना पाता। जैसे ये बहुत ज़्यादा हाइड्रोजन Hydrogen Bond बनाते रहते हैं आगे, ये अमोनिया के अंदर फ्लिपिंग होती रहती है और फ्लिपिंग होने की वजह से दिखता है मानो तीन बॉन्ड बनेंगे, लेकिन बॉन्ड कितने बनते हैं, दो। और सुनो मेरी काम की बात सुनो, क्या कर रहा हूँ, अमोनिया दिखता है जैसे तीन बॉन्ड बना लेगा, दोनों हाइड्रोजन एक लॉन पेयर डोनेट करके, लेकिन लॉन पेयर मूव करता रहता है। लॉन पेयर क्या करता है, मूव करता रहता है, फ्लिपिंग करता रहता है। रही यही रीजन है कि एक्सटेंट ऑफ Hydrogen Bonding क्या हो जाती है, कम। और इसका जो लॉजिक है वो कहाँ जाता है, इससे नीचे। अब मैं तीनों के ऑर्डर लिख, लिख रहा हूं। फिफ्टींथ ग्रुप का बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर सुन लो भाई। सबसे पहले पी एस थ्री, उसके बाद A S S three, top to bottom बढ़ता है, तुम लोग जानते हो मास बढ़ता है, उसके बाद कहीं जाके एन एस थ्री, और फिर आपके पास एस बी एस थ्री, और लास्ट में आपके पास बी आई एस थ्री। हाँ या ना सर? ऐसा क्यों हुआ? रीजन वही है sir, due to H B, intermolecular Hydrogen Bonding. See आ जाओ जी सोलहवें ग्रुप के आ जाओ जी, बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा ऑर्डर, बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर हो जाएगा H two S, H two S E, H two T E और लास्ट में जाके कहीं एच टू ओ।
बॉइलिंग पॉइंट, ये कौन है बेटा जी? वाटर मॉलिक्यूल है। तुम लोगों ने स्कूल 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 मत समझो, मैं चमका दूँगा तुम लोगों को अभी दो मिनट में। आई बात समझ में? स्कूल टीचर नहीं हूँ मैं, साफ बता रहा हूँ, टीचर वीचर मत समझना मुझे, मैं टीचर समझना, लेकिन मैं टीचर वैसा वाला टीचर नहीं हूँ तुम्हारी सुनूँगा या शोर मचाओगे, एक मिनट से पहले बाहर कर दूँगा। शांति से बैठ के पढ़ना पड़ी है। पंद्रह, सोलह और सत्रह जीवन में बहुत मेहनत की है बेटा, उस मेहनत करने का रीज़न यही था कि आराम से एजुकेशन देनी है। नहीं, ये रीज़न नहीं था कि किसी को भी कैसे भी एजुकेशन देनी है, जो, जो इसका लायक है, जो इच्छुक है वही, कोई भी नहीं। सत्रह देखो जरा ध्यान से, सेवनटीन ग्रुप की बात करूँ तो यहाँ अगर मेरे पास आता है कौन, सबसे पहले कौन आएगा? एच सी एल, उसके बाद कौन आएगा? एच बी आर, इसके बाद कौन आएगा? एच आई, और लास्ट में जाके कौन आ जाएगा? एच एफ। मैं फिर कह रहा हूँ चाहे ये हो चाहे ये, ये हो, रीजन बिकम ड्यू टू कौन? एच बी। एच बी का मतलब क्या है? Hydrogen bonding. क्या रीजन है बेटा इसका? Hydrogen bonding. क्या मेरी बात समझ में आई आप लोगों को? तो ग्रुप फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन का आपको लॉजिक समझ में आ गया। और याद रहे कि कोई अड़ जाए कि भाई अमोनिया की क्यों कम हो गया, ये तो लास्ट में होना चाहिए जैसे बाकी हुए, तो आप एक ही रीजन दे कि अमोनिया क्या करता है? फ्लिपिंग करता है। अमोनिया क्या करता है बेटा? फ्लिपिंग करता है। इसका लॉन पेयर कभी लेफ्ट तो कभी इसका लॉन पेयर क्या हो जाता है बेटा जी? राइट। तो वो Hydrogen Bond, वो तीसरा Hydrogen Bond बन ही नहीं पाता, ये नहीं बनाते, ये दोनों Hydrogen Bond बनाते हैं, तो ये तीसरा Hydrogen Bond इसके साथ जो बनना चाहिए था वो नहीं बन पाता, ठीक है ना सर। अंदर वाला हाइड्रोजन क्यों नहीं बनाता? क्योंकि जब दो हाइड्रोजन ऐसे जाते हैं ना तो ती-, दो मॉलिक्यूल बाहर से आ गए, तो बीच वाला क्या करता है? रिपेल करने लगता है, यानी कि कोई तीसरा आएगा तो हाईली रिपल्शन पैदा हो जाएगा, फिर तो स्ट्रेट हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री पे पहुँच जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो ये बेसिक फंडामेंटल बातें थी जो आपको समझ में आ जानी चाहिए थी। एक बात बतानी है मुझे, जो सैलिसिल्डिहाइड है ना, सैलिसिल्डिहाइड, ऑर्थो सैलिसिल्डिहाइड पढ़ाया था क्लास को स्टार्ट करने से स्टार्ट करते ही सैलिसिल्डिहाइड पढ़ाया था। ऑर्थो वाला वो कम स्टेबल होता है, कैसा होता है? कम स्टेबल। तो कौन सी स्टेट में पाया जाएगा? या तो गैसियस, या तो लिक्विड, या तो सॉलिड। तीनों में कंपेयर करना हो तो सॉलिड में तो पाने से रहे उसको, ठीक है ना, या तो लिक्विड या तो गैसियस स्टेट में पाया जाएगा। तो स्ट्रेंथ से आप लोग ये डेटा का अंदाजा लगाओगे। अब मैं एक सवाल दे रहा हूँ आज की क्लास का अंतिम, मैं पढ़वा रहा हूँ इस सवाल को, जो कर देगा वो क्लास का अच्छा बच्चा। शायद नीचे से कुछ पोर्शन थोड़ा सा दिख नहीं रहा, मैं स्टेटमेंट बोल देता हूँ। See, identify the correct and incorrect statement, यानी कि दोनों बतानी है कि कौन सी करेक्टर कौन सी क्या है बेटा, इनकरेक्ट है। सबसे पहला है सैलिसिल्डिहाइड इज सॉलिड। सही बात गलत बात? गलत है सर, अभी तो बता रहे हो सर, आप क्या बता रहे हो? Salicylaldehyde is solid at room temperature while its para isomer, यानी कि बात किसकी हो रही होगी, इसका मतलब ऑर्थो की हो रही है, it's para isomer is liquid. भाई ठीक है सर, ये तो स्टेटमेंट सीधी सीधी गलत है, हाँ या ना में जवाब दे दो। Next, orthonitrophenol has high vapour pressure. Orthonitrophenol, orthonitrophenol का वेपर प्रेशर ऑब्वियस है ज्यादा होगा क्योंकि सर वीक इसके अंदर बॉन्डिंग होती है।
एज कंपेयर टू पैरा। तो सर ये तो बात ओके बिल्कुल। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारे पास गढ़। बेटा आने वाले समय में पढ़ोगे, जैसे मान लो ये एक, एक ना गोला ऐसे बनाएंगे हम लोग और ऐसे स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। एंटी स्टैगर्ड का मतलब होता है, एंटी स्टैगर्ड का मतलब होता है प्यारे बच्चों, एंटी स्टैगर्ड का मतलब होता है कि एक मॉलिक्यूल यहाँ होता है और एक मॉलिक्यूल यहाँ होता है ना, इस तरीके से, है ना। तो क्या होता है, यहाँ Hydrogen bond नहीं बन सकता तो ये वीक बन जाता है। लेकिन अगर यही ऑर्थो पे होता ना ऐसे, समझ रहा भावनाओं को, ऐसे ऑर्थो पे होता या ओ एच होता ऐसे, तो ये Hydrogen bond बन जाता था, तो ये स्ट्रांग हो जाता था। मतलब मैं एक हम समझाना चाह रहा हूँ कि जो इथाइलिन ग्लाइकोल है उसका पैरा वाला या एंटी वाला कम स्टेबल होता है और कौन सी फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होती है, गॉस फॉर्म। ये क्या लिख रखा है, form ethylene glycol has maximum, anti की मैक्सिमम स्टेबिलिटी है, जो कि गलत स्टेटमेंट है। किसकी होनी चाहिए बेटा, गॉस फॉर्म की होनी चाहिए, जो कि वहां पर मैंने बनाया। सर अब ये तो सर टिपिकली ऑर्गेनिक chemistry है, सर क्यों पढ़ा रहे हो ये सब जो हमें समझ में नहीं आ रहा, पढ़ो। I am telling you this is a process, इसको समझो। सौ प्रतिशत क्लास समझ में आ जाएगी ना बेटा, तो मतलब काम गड़बड़ा चल रहा है। आपको हमेशा दिमाग में ये रहना चाहिए कि यार वहां ये बात पता लगी। जब ऑर्गेनिक में गॉस पढ़ाऊंगा ना तो तुरंत क्लिक होगा दिमाग में, हाँ गॉस थी, कहीं ना कहीं उसका सर ने एक सवाल दिमाग में डाल रखा था। पता है छोटी छोटी टर्म से ही चीजें लिंक होती हैं। आप ये मत सोचो कि पूरा टॉपिक एक साथ पढ़ेंगे तभी चीजें क्लियर होंगी। High surface tension of water can be explain by hydrogen bonding, ये बात बिल्कुल सही है। There is no contribution of hydrogen bonding in solubility of ammonia, बिल्कुल गलत है। Amongst the isomer of alcohol in ethers, ethers are more volatile, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि ईथर का Hydrogen bond क्या रहता है, वीक होता है, इसलिए इट कैन इजीली वॉलेटाइल, इसलिए वो जल्दी क्या हो जाते हैं, वॉलेटाइल हो जाते हैं। लेट मी चेक कि क्या कोई और टर्म रह तो नहीं गई हम लोगों से। <coughs> बहुत बढ़िया और सुंदर तरीके से डेटा। बेटा ऑनलाइन वाले बच्चे do message to me, is this point is clear to each and everyone in the house? कक्षा के सभी बच्चों को ये बेसिक और फंडामेंटल बातें समझ में आ जानी चाहिए। चलो अब क्या चाहते हो, बाकी बच्चे देखना चाहते हैं कि फोन कैसे छीने जाते हैं बच्चों के? चलिए।